मुनमुन राय होगें सिवनी विधानसभा से होंगे भाजपा के अधिकृत प्रत्याशी। तमाम कयासों व संभावनाओं पर विराम लगाते हुए आज सोमवार को भाजपा की केंद्रीय चुनाव समिति द्वारा विधानसभा चुनाव 2023 के लिए मध्य प्रदेश के लिए अपने अधिकृत उम्मीदवारों की चौथी सूची जारी कर दी है, जिसमें कुल सत्तावन विधानसभा क्षेत्रों से अपने उम्मीदवार घोषित किए हैं। राष्ट्रीय महासचिव अरुण सिंह द्वारा जारी इस सूची में सिवनी जिले की सामान्य विधानसभा क्रमांक 115 से वर्ष 2018 पर दल की टिकट पर चुनाव लड़ने वाले सिवनी विधायक मुनमुन राय पर अपना भरोसा बरकरार रखते हुए उन्हें प्रत्याशी घोषित कर दिया है। विदित रहे कि लखनादौन नगर पंचायत के पूर्व अध्यक्ष मुनमुन ने वर्ष 2008 में पहला चुनाव निर्दलीय के तौर पर लड़ा था, लेकिन वो पराजित हो गए थे। इसके उपरांत वर्ष 2013 के चुनाव में मुनमुन पुनः निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में मैदान में उतरे, जहां उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी पूर्व विधायक नरेश दिवाकर एवं जिला कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष पप्पू खुराना को पराजित कर भाजपा के इस गढ़ में पहली बार सेंध लगाने में सफलता हासिल कर ली थी, जबकि कांग्रेस इस सामान्य विधानसभा सीट से लगातार चुनाव हारती चली आई। मुनमुन राय होगें सिवनी विधानसभा से हो। वर्ष 2013 में विधायक निर्वाचित होने के बाद मुनमुन ने अपने विधानसभा क्षेत्र में विकास करवाने के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का विश्वास हासिल करना आरंभ कर दिया, जिसका फायदा जिले को मिला, जहां निर्दलीय रहते हुए भी मुनमुन के प्रयासों से राज्य सरकार ने करोड़ों की राशि विधानसभा के विकास के लिए आवंटित की। वर्ष 2018 विधानसभा चुनाव की घोषणा के पूर्व मुनमुन ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह एवं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की उपस्थिति में भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता लेकर सबको चौंका दिया था। दरअसल इस विधायक ने निर्दलीय चुनाव लड़ने के दौरान क्षेत्र के मतदाताओं से वादा किया कि मुख्यालय में सरकारी मेडिकल कॉलेज का निर्माण कराएंगे। निर्दलीय रहते ये कार्य होना संभव नहीं था। राजनैतिक चतुराई के माध्यम से मुनमुन ने शिवराज सिंह चौहान को मुख्यालय में मेडिकल कॉलेज खोलने की शर्त पर भाजपा में शामिल होने का वादा किया। चौहान ने भी मुनमुन की लोकप्रियता को ध्यान में रखते हुए सिवनी मुख्यालय पहुंचकर ग्राम कंडीपार में सरकारी मेडिकल कॉलेज का भूमि पूजन कर अपना वचन निभा दिया। पिछले पांच वर्षीय कार्यकाल के दौरान मुनमुन और जिला भाजपा संगठन के बीच संबंध नरम गरम रहे। स्थिति यह बन गई कि इस विधानसभा सीट से टिकट के दावेदारों में शामिल पूर्व विधायक नरेश दिवाकर, पूर्व सांसद श्रीमती नीता पटेरिया, पूर्व जिला अध्यक्ष सुजीत जैन, पूर्व नगर पालिका अध्यक्ष राजेश त्रिवेदी के साथ अंतिम दौर में भाजपा के जिला अध्यक्ष भोपाल व दिल्ली में डेरा डालकर मुनमुन को दल का प्रत्याशी न बनने देने का प्रयास करते रहे, लेकिन अंततः विधानसभा क्षेत्र में पांच वर्ष तक इस विधायक की सक्रियता व लोकप्रियता को ध्यान में रखते हुए केंद्रीय चुनाव समिति ने एक बार फिर मुनमुन का भरोसा रखते हुए उन्हें दल का उम्मीदवार बना दिया है। ज्ञात रहे कि पहले ही भाजपा आदिवासी सुरक्षित क्षेत्र बरघाट से पूर्व विधायक कमल मर्सकोले को उम्मीदवार बना चुकी है। अब केवल लखनादौन और केवलारी से ही भाजपा के प्रत्याशी की घोषणा होना बाकी है।